हेलो दोस्तों, आज मैं क्रंची granola की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, जो काफ़ी हेल्दी, हाई फाइबर और न्यूट्रिशन से भरा हुआ है। खाने में काफ़ी क्रंची और टेस्टी लगता है, इसलिए बच्चे इसे बहुत पसंद करते हैं। जनरली बच्चे फ्रूट्स और नट्स खाना पसंद नहीं करते हैं। इसके द्वारा आप उन्हें फ्रूट और नट्स की आवश्यक मात्रा आसानी से दे सकते हैं। इसे बनाने के लिए आवश्यक सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी, जो इस प्रकार है। सबसे पहले रोल ओट्स, कॉर्नफ्लेक्स, गेहूं का फ्लेक्स, fried poha एक कटोरी लें। Flax seeds, pumpkin seeds, watermelon seeds आप दो बड़े चम्मच लें। आप dry fruits में बादाम, काजू, अखरोट, पिस्ता, क्रेनबेरी, काली किशमिश, पीली किशमिश, mix berry, dry fruits, dry cranberries, ये सब आप चार बड़े चम्मच लें। आप कढ़ाई गरम करें, उसमें दो बड़े चम्मच घी डालें।
क्वेश्चन पूछना है।
जब वह गर्म हो जाए आप उसमें एक कटोरी ओट्स डालें और उन्हें दो मिनट तक भूनें। जब वह दो मिनट तक भून जाएं तब आप उसमें गेहूं का फ्लेक्स डालें, कॉर्नफ्लेक्स डालें, मुरमुरे डालें, राइस फ्लेक्स डालें। इन सभी अनाजों को आप दो मिनट तक भूनें। जब यह भून जाए, थोड़ा सा कलर इसका चेंज हो जाए, फिर आप उसमें सब सब सीड्स डाल दें और उन सभी को आप दो मिनट तक भूनें। सभी dry fruits को आप छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लें अपने अनुसार, छोटा या बड़ा, और काट कर आप उन्हें भी कढ़ाई में डाल दें और उन्हें भी दो मिनट तक रोस्ट कर लें। जब यह पूरे तरीके से भून जाए और इसका कलर चेंज हो जाए और यह चलाने में हल्का लगे, तब आप समझ जाएं कि ये सभी जो सामान है वह अच्छे से भून गए हैं और ये बहुत अच्छे रोस्ट हो गए हैं। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से सीड्स और dry fruits ये ले सकती हैं। आप इसको घटा भी सकती हैं और बढ़ा भी सकती हैं। इसके बाद आप एक पैन लें, उसमें एक चम्मच घी डालें, चार चम्मच उसमें आप गुड़ डालें, यानी कि जैसे से गर्म करें। जब वह पिघल जाए तब आप उसमें दो चम्मच पानी डालें। पानी डालकर उसको उबालें। जब वह उबलने लगे और थोड़ा सा गाढ़ा दिखाई दे तो आप तब आप समझ लें कि हमारी चाशनी बनकर तैयार हो गई है। जब हमारी चाशनी बनकर तैयार हो गई तो हम उसे कढ़ाई में रखे हुए जो सभी अनाज, dry fruits और सीड्स का भून कर रखे हुए हैं, उन सभी में उसको मिला दें और जितने भी बेरीज़ हैं, cranberries, मिक्स बेरीज़, इन सभी को डालकर आप उसे अच्छे से मिला दें। जब वो अच्छे से मिल जाए और वह सूख जाए तब आप उसे बड़े बर्तन में निकालें और एक अच्छे से मिक्स करके आप उसे ठंडा होने दें। जब वह ठंडा हो जाए।
अब यह रेसिपी सर्विंग के लिए तैयार है। आप एक बोल लें, उसमें चार चम्मच granola डालें, टेस्ट के अकॉर्डिंग फ्रूट्स डालें, शहद यानी कि हनी डालें और दूध डालें। आप अपने ज़रूरत के हिसाब से उसमें दूध डालें, कम या ज़्यादा भी कर सकती हैं, और उसे मिक्स करें।
अब आप इसे टेस्ट करने के लिए तैयार हैं। यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और आप मुझे कुछ सजेशन भी दे सकती हैं। धन्यवाद।